हेलो एवरीवन, मैं Gayatri, how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज मैं आप लोग के लिए बाटी की एकदम न्यू रेसिपी लेके आई हूँ। ओवन में नहीं सेकेंगे, ना ही माइक्रोवेव में सेकेंगे, इसे हम सेकेंगे कुकर में। कुकर में किस तरह से आप इस तरह की खस्ता और कुरकुरी एकदम लाजवाब बाटी तैयार कर सकते हैं। देखिए इसका कलर कितना अच्छा दिख रहा है और बहुत ही खस्ता बनी है, यहाँ तक कि बाटियाँ फट चुकी हैं, अच्छे से सिक चुकी हैं। तो चलिए पूरी रेसिपी वॉच करिएगा, रेसिपी अच्छी लगती हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं ले लेती हूँ आटा। गेहूँ का आटा लेंगे। गेहूँ का आटा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हैं मेंबर वाइज। उसके बाद यहाँ पर मैंने जो लिया था ना, दो बड़े बाउल भर के गेहूँ का आटा लिया था, उसी में मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच घी। आप चाहो तो ऑयल भी ले सकते हो, लेकिन ऑयल से उतना खस्ता और वैसा टेस्ट नहीं आता जिस तरह से घी से आता है। यहाँ पर ये बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, तो यहाँ पर मैं वन फोर टी स्पून के आसपास बेकिंग सोडा डाली हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। आप चाहो तो इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इस तरह से लड्डू बनना चाहिए। देखिए इतना मैंने इसमें घी डाला है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो तैयार करना है। ना तो ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा टाइट होना चाहिए। तो बस इसी तरह से हमारी कुकर में जो बाटी बनती है वो इसी तरीके से डो तैयार होता है। ज़्यादा पतला होता है ना तो फिर वो आपस में बाटियाँ कुकर में चेप चिपक जाती है, चिढ़ जाती है। तो देखिए इस तरह से हम इसका बाटी तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैं सभी बाटियाँ तैयार कर ली हूँ इस तरीके से। अब इनको सेकते हैं। तो चलिए सेकना बताती हूँ। सेकने के लिए सबसे पहले आप कुकर में क्या करेंगे, तो यहाँ पर मैंने कुकर चढ़ा दिया गैस के ऊपर और इसमें डालूँगी मैं टू टीस्पून ऑयल, ताकि जो हम बाटियाँ सेकेंगे ना वो कुकर में चेटे नहीं, चिपके नहीं, आ, मतलब जो तला है ना उस पर नहीं चिपके। तो बस इस तरह से हमने उस पर ऑयल डाल दिया है, चारों तरफ फैला दिया है और अब हम बाटी डाल देंगे। कुकर को पहले से प्री हीट करने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर ऑयल डाल के और हल्का सा गर्म होने दीजिए। अब गर्म हो जाएगा ना तब उसके बाद इसमें हम बाटियाँ डाल देंगे। सारी बाटियाँ इस तरह से डाल दीजिए आप। अब इसमें हमने तेल डाल दिया ना पहले से ही, तो ये बाटियाँ क्या आपस में चिपकेंगी नहीं और ना ही कुकर में चिपकेंगी। तो बस इस तरह से सब बाटियों को डाल के इस तरह से मिक्स कर दीजिए ताकि ऑयल बाटियों में भी अच्छे से लग जाए। और उसके बाद हम लगा देंगे ढक्कन। तो यहाँ देखिए मैंने सारी बाटियाँ डाल दी है, कम से कम ये बारह पंद्रह बाटियाँ हैं और इनको इसी तरीके से हम उछालते हुए सेकेंगे। जब हम ढक्कन लगा देंगे तब भी हमको इसी तरह से सेकना है उछालते हुए। तो चलिए ढक्कन लगा देते हैं। और यहाँ देखिए इस तरीके से मैं इसको सेक रही हूँ। कम से कम पाँच मिनट तक आपको इसी तरह सेकना, फिर चेक करके चेक करना है खोल कर ढक्कन को। तो ये देख रहे हैं ना आप, इस तरह से हम उछालते रहेंगे तो हमको बार बार है ना हाथ से पलटने की ज़रूरत नहीं रहेगी। इस तरह से आप ढक्कन लगाकर भी उछाल सकते हैं और इस तरह से बाटियाँ सिकती रहेंगी हमारी। तो बस आपको पाँच पाँच मिनट के अंतर में चेक करते रहना है ढक्कन खोलकर। अगर आप चेक नहीं करेंगे तो यह जल भी सकती हैं, इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर मैंने फिर से ढक्कन लगा दिया है और उसके बाद मैं इसको फिर से चेक करती हूँ तो कुछ इस तरह की हमारी बाटियाँ सिक कर तैयार हुई हैं। इसे 20 से 25 मिनट लगे हैं सीखने में। अच्छे से प्रॉपर तरीके से सीखने के लिए 20 से 25 मिनट लगते हैं। ओवन में भी हम सेकते हैं तो उसमें भी इसी तरह का समय लगता है, लेकिन कुकर में जिनको जिनके पास ओवन नहीं है, जिनको ओवन में सेकने नहीं आता है, वो कुकर में इस तरह से सेक सकते हैं बाटियों को। तो चलिए बस अब इनमें घी लगा लेते हैं। गरम गरम में घी लगाते हैं ताकि जो घी है ना वो भी अंदर तक बाटियों में एब्जॉर्ब हो जाए। तो बस मैंने घी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पर मैं एक एक बाटियों को फोड़ के अच्छे से और इसमें डाल दूँगी। तो ये जो बाटियाँ भी गर्म है और घी भी गर्म हो रहा है तो काफ़ी अच्छे से अगर बाटियाँ कच्ची भी रह जाती हैं तो इस तरह से हम घी में फ्राई करते हैं ना तो वो कच्चापन ख़त्म हो जाता है। क्योंकि बहुत से लोगों को क्या अंदर से जो हल्की सी ऐसा चिपचिपापन रहता है ना तो वो कच्ची लगती है। बाकी इतनी देर सेकने के बाद बाटियाँ कच्ची नहीं रहती हैं। तो बस चलिए इस तरह से मैं सब में घी लगा लेती हूँ और गरम गरम सर्व करते हैं उड़द चने की दाल या तुअर की दाल के साथ में, जिसको अरहर की दाल भी बोलते हैं। इन दालों के साथ में अगर हरी मिर्ची फ्राई वाली हो जाए और थोड़ी सी हरी मिर्ची और धनिया की चटनी मिल जाए तो फिर स्वाद तो बढ़ जाता है दाल बाटी का। तो यहाँ पर ये राजस्थानी डिश है जिसे आप बहुत ही इजीली बना सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलती है इस तरह की रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।